हाय गाइस, कैसे हो आप सब लोग? सब लोग घर में ही हो ना, बाहर तो नहीं निकल रहे हो ना? प्लीज़ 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 आप सबसे रिक्वेस्ट है, घर पे ही रहना, बाहर मत जाना। कोई भी बाहर जाता है उसे जाने मत दीजिए। यहाँ तक कि आपके घर में कोई जेंट्स भी बाहर निकल रहा है तो उन्हें भी मना करिए और बाहर मत जाइए। जितना हम घर में रहेंगे उतना हम सुरक्षित रहेंगे और हम ही नहीं पूरा भारत सुरक्षित रहेगा। इसलिए कुछ दिन की और बात है, आप लोग प्लीज़ घर में रहिएगा। तो चलिए आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर करने वाली हूँ, अब घर में है तो हम घर में खाली तो नहीं बैठेंगे ना, कुछ ना कुछ तो करेंगे। तो आज मैं आपके लिए मेहंदी पैक बता रही हूँ कि मेहंदी पैक किस तरह लगाएं और उसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट डालें जिससे आपकी मेहंदी का कलर और भी ज़्यादा अच्छा आए, आपके बाल हेल्दी रहें और बहुत ही ज़्यादा घने एंड लंबे बने। तो इसके लिए मैं यहाँ पर मेहंदी जो ले रही हूँ, आपने देख ही लिया है पाउच। आपके पास जो भी हर्बल मेहंदी है ओरिजिनल हो बस वो लेना चाह ले लीजिएगा। यहाँ पर मैंने अपनी मेहंदी अपने hair लेंथ के अकॉर्डिंग ली है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कम से कम आप ये मान लो एक से दो कटोरी मैंने मेहंदी ली है। एंड इसके बाद में जो मैं इंग्रेडिएंट इसमें डाल रही हूँ ना, वो सारे इंग्रेडिएंट बहुत ही अच्छे काम करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे आंवला पाउडर। आंवला हमारे hair के लिए बहुत अच्छा होता है। अभी मैं इसके सारे बेनिफिट आपको बताऊंगी। ये जो मैं यूज़ कर रही हूँ ये एल्प्स गुडनेस का है। ये सभी मैंने बहुत ही पहले मंगा लिए थे, ठीक है। अभी मैंने कुछ भी नहीं मंगाया है। आपको पता होगा ये दो महीने पहले या एक से डेढ़ महीने पहले ही आप मेरे पास आ गए थे सारे प्रोडक्ट, है ना, क्योंकि हम लोग घर में हैं तो फिर यही करेंगे ना। तो अभी मैं आपको बता देती हूँ कि जो आंवला है वो हमारे बालों में करता क्या है। तो आंवले में बहुत ही ज़्यादा भरपूर मात्रा में देखें तो विटामिन सी होता है एंड ये आपके जो विटामिन सी से भरपूर होता है and acts as a natural conditioner का काम करता है, promotes hair growth by curbing hair fall and dandruff to leave your hair smooth, silky and strong बनते हैं और आपके बालों में से डैंड्रफ चला जाता है, बालों की ग्रोथ होती है एंड ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है। यहाँ पर मैं दो चम्मच आंवला पाउडर इसमें ऐड करूँगी, ठीक है। एंड ये बहुत ही अच्छा है आंवला पाउडर, तो मैंने इसे मंगा लिया था ना एक साथ ही आपके साथ मैंने hair भी जो हॉल भी है वो भी शेयर किया था, तो आपने नहीं देखा है तो उसका देख लीजिएगा। तो ये बहुत अच्छा काम करता है हमारे बालों के लिए। तो यहाँ पर दो चम्मच मैंने ले लिया है आंवला पाउडर। अब हम जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसमें डालेंगे वो डालने वाले हैं ये पाउडर। पाउडर ही मैं सारे डाल रही हूँ क्योंकि मैंने इन्हें मतलब एक बार यूज़ किया उसके बाद में वापस यूज़ नहीं किया था ना, इसलिए। तो अभी मैं ले रही हूँ सेकंड भृंगराज, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारे बालों के लिए एंड एंटी बैक्टीरियल होता है एंड एनाल्जेसिक एंड एंटीऑक्सीडेंट होता है एंड ये आपके बालों को बहुत ही अच्छा बनाता है, प्रमोट शाइन करता है, prevents premature greying and Tackles baldness to leave your hair smooth silky and strong. अगर आपको बॉल्डनेस की प्रॉब्लम है, अगर आपके बाल ग्रे हो रहे हैं एंड शाइन नहीं है बालों में, तो आप भृंगराज ज़रूर काम में लीजिए, मेहंदी के साथ ही लगा लीजिए या इसका अलग से पैक भी बनाकर लगा सकते हैं। तो और ये भी एल्प्स गुडनेस का है एंड हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, ये भी नेचुरल है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसका भी दो चम्मच ले लूँगी क्योंकि ये सारे जो मैं अलग से पाउडर ऐड कर रही हूँ ना, इन सभी के मैंने दो दो चम्मच डाले हैं। तो भृंगराज बहुत अच्छा होता है, आप लोगों को पता नहीं है तो आप लोग सर्च कर लीजिएगा, इसके सारे फ़ायदे आप लोग देख सकते हैं। तो हमें ये चीज़ें इंक्लूड करनी चाहिए। हम नॉर्मल जो मेहंदी भिगा लेते हैं सिर्फ पानी में, तो उससे हमें सारा मतलब बहुत सारी चीज़ें नहीं मिल पाती है, सिर्फ हमारे hair में कलर आ जाता है और थोड़ी शाइन आ जाती है। लेकिन अगर हम इतनी मेहनत कर रहे हैं तो क्यों ना हम कुछ अलग से इसमें चीज़ें ऐसी डालें जिससे कि हमारे बाल हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे हों, ठीक है। तो अभी हम यूज़ कर रहे हैं हिबिस्कस पाउडर। आपने देखा होगा इससे जस्ट पहले मैंने हिबिस्कस पैक लगाया था सिर में। आप ये मत सोचिएगा मैंने कल वो लगाया और आज मेहंदी की वीडियो डाल दी, ऐसा नहीं है, क्योंकि वो वीडियो मेरी पुरानी बनी हुई थी तो मैंने उसको कल अपलोड कर दिया था। एंड आप कोई भी पैक लगाते हैं तो आपको कम से कम चार से पाँच दिन का बीच में गैप रख लीजिए। ऐसे नहीं है कि आज ये लगा लिया कल वो लगा लिया बालों में, है ना। तो चार पाँच दिन गैप रख के लगाइए। तो अभी हिबिस्कस पाउडर मैं इसमें ऐड करूँगी because hibiscus भी बहुत ही अच्छा होता है बालों के लिए, promotes hair growth and rejuvenates the scalp, penetrate deep into the hair roots to condition the nourish it and improve blood circulation and treats split ends. Split ends को ट्रीट करता है, बालों में आपकी जो ब्लड सर्कुलेशन है उसे काफ़ी इंप्रूव करता है और hair रूट्स आपकी स्ट्रांग होती है, अंदर डीपली ये पेनिट्रेट होकर और आपकी रूट्स को स्ट्रांग बनाता है, बालों को कंडीशन देता है और hair ग्रोथ भी होती है। तो ये सारे शिका इसके हिबिस्कस के फ़ायदे हैं। एंड नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई तो आपको पता ही है, आंवला, शिकाकाई, रीठा, इन तीनों को तो हम बचपन से ही जानते हैं और हम इन्हें यूज़ भी लेते हैं, है ना। तो इसको भी मैं यूज़ कर रही हूँ, इसका भी मैंने दो चम्मच लिया है। इसके अंदर भी रिच इन विटामिन सी होता है बहुत सारा and acts as the natural condition to soften your hair को सॉफ्ट करता है एंड कंडीशन करता है एंड आपकी स्कैल्प को हेल्थ बनाता हेल्दी बनाता है and detangles and gets rid of dandruff. अगर डैंड्रफ है तो वो चला जाएगा, आपकी बालों में ऑटोमेटिक बाल आपके डिटेंगल्स रहेंगे एंड काफ़ी स्मूथ, सिल्की और स्ट्रॉन्ग बनेंगे। तो शिकाकाई काफ़ी अच्छा होता है। तो इस ये भी मैंने एल्प्स गुडनेस का लिया है और दो चम्मच ये भी डाल दिए हैं। यानी जो जो मैंने आपके साथ शेयर किया है ये चारों पाउडर मैंने इसमें यूज़ किए हैं और चारों के मैंने दो दो चम्मच इसमें डाले हैं, ठीक है। क्योंकि मेहंदी जो आपने देखा होगा ये मैंने कम से कम दो कटोरी मेहंदी ली होगी, आप देख पा रहे हैं, और ये सारे डाल दिए हैं इंग्रेडिएंट। ये सब डालने के बाद आप सोचो कि मेहंदी के अंदर कितना ज़्यादा मतलब गुडनेस आ गई होगी इन सभी की, है ना। तो अब हम इसको सिर पर लगाएंगे तो हमारे बालों की जितनी भी प्रॉब्लम्स है ना वो सब प्रॉब्लम्स चली जाएगी। और ऐसा नहीं है कि बस एक एप्लीकेशन लगाएंगे और एक ही एप्लीकेशन में सारी प्रॉब्लम चली जाएगी। कम से कम आपको इसको पंद्रह दिन में एक बार मेहंदी को लगाना होता है, यानी कि आप महीने में दो बार मेहंदी लगा लीजिए और ये सारी चीज़ें डाल कर लगाइए, है ना। मैंने इससे पहले भी मेहंदी की वीडियो दो से तीन अपने चैनल पे डाली है, उसमें मैंने अलग चीज़ें इंग्रेडिएंट ऐड किए थे वो भी बहुत इफ़ेक्टिव हैं। आपने नहीं देखी ये वीडियो तो प्लीज़ यार पुरानी वीडियो देखो, आपको खुद को पता चलेगा कितने ज़्यादा फ़ायदेमंद वीडियोज़ हैं वो। और मैं अपने हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी पुरानी वीडियो के लिंक आपके साथ शेयर करती हूँ, आप वहाँ जाके उसमें देख लिया करो। आपके काम की जो वीडियो हो, आपको जो वीडियो चाहिए वो वहाँ पर I think होगी ही, तो आप उस पर लिंक पे क्लिक करके उसको खोल लिया करो। अब आप ये देख रहे हैं, ये है टोनर, जो मैंने कुछ टाइम पहले नीम का टोनर बनाया था, है ना, नीम और इसमें टी ट्री ऑयल ऐड किया था। इसे मैं यूज़ करती हूँ, अपने पूरे रूम में स्प्रे करती रहती हूँ एंड इसे अपने फेस पर लगाती हूँ, बालों में लगाती हूँ। और इसी को मैं, नीम है ना, इसलिए मैं इसी के अंदर थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ, मतलब कि मेहंदी को इसी के अंदर मैं भिगाऊँगी, मतलब पूरा नहीं ले रही लेकिन थोड़ा सा मैंने डाल दिया, because इसमें टी ट्री और नीम का पानी है और नीम आपको पता है एंटी फंगल होता है एंड एंटी बैक्टीरियल होता है, जो कि काफ़ी होता अच्छा होता है हमारे स्कैल्प में इचीनेस या कोई हल्की फुल्की फुंसी, अब गर्मी है तो हल्की फुल्की फुंसियाँ आ जाती है तो वो चीज़ें नहीं आएगी। तो मैंने थोड़ा सा ये भी आ, मतलब ये टोनर था मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं सिंपल सो पानी है ना, वो पानी लेके थोड़ा थोड़ा पानी लेना है और आपको मेहंदी को भिगानी है। थोड़ा थोड़ा पानी लीजिए, हिलाते रहिए, थोड़ा थोड़ा लीजिए, हिलाते रहिए। कई बार देखिए क्या होता है ना, मेहंदी जब हम सोक करने लगते हैं, भिगाते हैं, तो इसमें है ना लम्स बन जाते हैं, है ना, जिसे हम बोलते हैं छोटी छोटी गुठलियाँ टाइप बन जाती है, और उसको निकालना बहुत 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 मुश्किल होता है, वो नहीं निकल पाती है। तो आपको थोड़ा थोड़ा पानी लेना है और इसे हिलाते रहिए। अब मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके लम्स इसमें बन जाते हैं तो आपको उसी वक्त उन लम्स को नहीं निकालना है, क्योंकि उस वक्त निकालना बहुत ही बहुत ही हैक्टिक वाला काम है, वो नहीं निकलते हैं। इसलिए बस आप क्या करिए, अपनी पूरी मेहंदी को अच्छे से सोक कर दीजिए, भिगा दीजिए और रख दीजिए। और ये जो आप देख रहे हैं, ये मैंने नाइट में मेहंदी को भिगाई है, ऐसा नहीं है कि मैंने अभी भिगाई है एक घंटे बाद लगा ली। मैंने इसको रात में ये सारी चीज़ें मिक्स करके भिगा के रख दी थी और सुबह को मैंने इस मेहंदी को अपने hair पर लगाया है। तो अभी आप देख लीजिए कितने सारे लम्स हैं इसमें, बट मैंने इसे नहीं छेड़ा है, बस अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं क्या करूँगी, रात को भिगा रहे हैं तो हम रात भर खुली मेहंदी तो नहीं रख सकते, अदरवाइज़ इसके ऊपर एक परत जम जाती है मोटी मोटी, जो कि बिल्कुल बेकार हो जाती है, वो फिर लगने के काम की नहीं रहती। तो इसे आप पॉलीथीन से कवर कर लें तो आपकी जो मेहंदी जैसी आप रखेंगे वैसी सुबह आपको मिलेगी। अभी आप देखिए, अब मैं पॉलीथीन आपके सामने हटा रही हूँ, मॉर्निंग हो गई है और आप देख सकते हैं बिल्कुल इस पर परत नहीं आई है और कितनी अच्छे से हो गई। और ये जो लोहे की कढ़ाई थी ना, तो इसकी वजह से पूरा कालापन इसके अंदर आ गया, यानी लोहे से हमें आयरन मिलता है ना, तो ये सारा इसके अंदर आ गया है, जो कि और भी अच्छा होता है और बाल हमारे थोड़े ब्लैक भी हो जाते हैं। अब आप इसको कंटिन्यू हिलाते रहिए, आप खुद देखेंगे आपकी आंखों के सामने ही ये सारे लम्स गायब हो जाएंगे। इसे हमेशा ऐसे करा करिए, लम्स बन जाते हैं तो कोई टेंशन नहीं है, आप मॉर्निंग में या कुछ एक दो घंटे बाद में उसको जब मिक्स करोगे ना तो सारे लम्स ऑटोमेटिक गायब हो जाएंगे। ये देखिए आपके सामने मैं हिला रही हूँ इसको और ये देखिए ये पूरे लम्स गायब हो गए हैं, है ना। तो ये बहुत ही स्मूथ अच्छे से मेहंदी है वो भीग चुकी है और सारे इंग्रेडिएंट जो हमने डाले थे वो इसके अंदर बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं एंड बहुत अच्छे गुडनेस इसके अंदर आ गई है।
तो आप लोग अगर मेहनत करते हो, मेहंदी लगाते हो तो सीधा पानी में मत इसको भिगाया करो, कुछ चीज़ें डाल दिया करो जिससे आपकी मेहंदी से आपको और भी अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अभी अब मैं आपको पूरा अच्छे से इसको बताऊंगी नहीं कि मेहंदी लगाते कैसे हैं यार, उस पर मैंने ऑलरेडी अलग से वीडियो बनाई है कि अगर किसी के लंबे बाल हैं तो आप मेहंदी कैसे लगाएं खुद से, क्योंकि खुद से मेहंदी लगाना बहुत ही इम्पॉसिबल वाली चीज़ है। लोग तो छोटे बालों में भी खुद से मेहंदी नहीं लगा पाते और किसी की हेल्प लेते हैं, बट मैं आ, कभी भी किसी से अपने बालों में मेहंदी नहीं लगवाती और मैं खुद से ही अपने बालों में लगाती हूँ मेहंदी। मेरे बाल जबकि लॉन्ग हैं फिर भी। तो उस पर मैंने एक वीडियो प्रॉपर बनाई है जिसमें मैंने बहुत अच्छे से आपको बताया कि long hair में आप कैसे लगाएं, बट इसके अंदर तो मैंने जल्दी जल्दी लगा ली है अपने हिसाब से। अब आपको ये वीडियो पसंद तो आई गई होगी तो प्लीज़ लाइक तो कर ही दीजिए यार, प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दीजिए एंड वीडियो
एंड सब्सक्राइब कर दीजिए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और सभी के साथ शेयर करना ताकि सभी को इसकी हेल्प मिले।